Hello everyone, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग भी जो है 2022-23 के अंदर जेएनयू का एंट्रेंस एग्ज़ाम देने वाले हैं मास्टर के किसी कोर्स के लिए, तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो किस टाइप का रहेगा, लाइक पेपर किस मीडियम में होगा, आपको कितने घंटे का टाइम मिलता है, पेपर में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किस टाइप के होते हैं, एंड आपको जो टाइम है वो कितना मिलता है, पेपर में नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती है, इन सब चीज़ों पे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, एंड इसके साथ ही हम एक और पॉइंट पे यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस साल जो है, हालांकि इस साल नहीं बल्कि पिछली साल भी इस तरह का मार्केट में माहौल बना था कि आप लोगों का जो है यहाँ पे CUCET होगा। ये क्या चीज़ है मैं आपको बता देता हूँ। ये है guys central university common entrance test, यानी कि इंडिया में जितने भी लाइक सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है उनके लिए आप लोगों का एक ही यहाँ पे पेपर होता है। इस तरह का इसके अंदर जो है सिस्टम रखा जाएगा। बट अभी मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये सोच के बैठे हुए हो कि मुझे जो है CUCET के हिसाब से तैयारी करनी है और अगर ये हो गया तो पता नहीं क्या यहाँ पे सिलेबस रहेगा, क्या एग्ज़ाम का पैटर्न रहेगा, सारा कुछ यहाँ पर चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि अभी जो मास्टर के कोर्स है, यानी कि लाइक अब पीजी में सभी कोर्सेज आपके आ जाएंगे, तो अगर आप लोग पीजी के लिए तैयारी कर रहे हो और आपके माइंड में ये क्वेश्चन उठ रहा है कि यार CUCET होगा तो पता नहीं क्या सिलेबस हो जाएगा, क्या पैटर्न हो जाएगा, तो फिलहाल के लिए आप CUCET को भूल जाइए, ठीक है। फिलहाल के लिए आप भूल जाइए, इस पर कोई अपडेट नहीं है मास्टर वाले स्टूडेंट के लिए। केवल और केवल एक ही यूनिवर्सिटी ने इसके रिगार्डिंग अपडेट करा है और वो है आपकी यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी, यानी कि ड्यू, ठीक है। और इन्होंने भी जो है यूजी कोर्स के लिए ही अभी बोला है, ना कि पीजी कोर्स के लिए, ठीक है। यहाँ पे अगर एडमिशन हो रहा है यूजी कोर्स में तो एंट्रेंस देना पड़ेगा, बट मास्टर वाले जो स्टूडेंट है, I mean जो पीजी के स्टूडेंट है, उनके लिए ऐसा अभी जो है यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट नहीं आया है। और अगर आपका CUCET होता भी है तो उसका भी जो सिलेबस है लाइक कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है। मैं आपको एक अलग वीडियो बना के बताऊंगा CUCET पे मास्टर वाले स्टूडेंट के लिए, बट फिलहाल हम लोग यहाँ पे बात करते हैं उन स्टूडेंट के लिए जो कि जेएनयू के लिए तैयारी कर रहे हैं 2022-23 के लिए मास्टर के कोर्स के लिए। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों का जो एग्ज़ाम का पैटर्न है वो किस टाइप का रहेगा, एंड हम लोग लास्ट में बात भी करेंगे कि आप लोग जो है तैयारी किस हिसाब से कर सकते हो। ओके, तो चलिए अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड गाइज मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको जो है यहाँ पे टाइम टू टाइम गाइड करते रहते हैं कि आप लोगों को कैसे तैयारी करनी है, कैसे फॉर्म भरना है, एंड आपके कोई भी लाइक डाउट होता है तो वो भी हम यहाँ पे क्लियर करने का प्रयास करते हैं। तो इसके लिए आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं करा है तो। ओके, तो गाइज़ हम लोग अभी यहाँ पर देखते हैं कि जो आपका जो एग्ज़ाम है वो किस टाइप से लाइक होता है। तो यहाँ पे आप लोगों को समझने की ज़रूरत है। मैं आपको ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो इनका नोटिफिकेशन आता है उसी के माध्यम से, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कि आपका जो एग्ज़ाम का जो मोड है वो यहाँ पे क्या रहता है, ठीक है। तो देखिए आपका जो एग्ज़ाम का पैटर्न रहता है वो आपका रहता है सीबीटी मोड में, ठीक है। यानी कि आपसे जो है ऑब्जेक्टिव जो है यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लाइक पहले जो आपका सब्जेक्टिव होता था, लेकिन अब जो है सब्जेक्टिव नहीं होता है। पिछले तीन साल से जो है यहाँ पे पैटर्न चेंज हो चुका है। अब आपको जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सीबीटी मोड में पूछे जाते हैं, ठीक है। यानी कि आपको जो है एक क्वेश्चन रहेगा और उसके चार ऑप्शन रहेंगे, तो उसमें से जो राइट आंसर है वो आपको टिक करना होता है ऑनलाइन मोड में, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हुआ, आपका जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होगा, सीबीटी मोड में, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ओके, एंड ड्यूरेशन की हम लोग बात करें, यानी कि जो आपको टाइम है वो कितने घंटे का मिलेगा, तो देखिए आपको पूरे तीन घंटे का यहाँ पे टाइम मिलता है। इसी तीन घंटे के अंदर आपको आपका जो पेपर है वो कंप्लीट करना होता है, समझ रहे हो, तीन घंटे का आपको टाइम मिलेगा यहाँ पे। और अगर मैं बात करूँ टाइप ऑफ क्वेश्चन की, तो यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि वही बात है जो मैं ऊपर आपको बता रहा था कि आपके जो क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन रहेगा एंड उसके चार ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। तो उसमें से जो राइट आंसर है वो आपको करना होता है, ठीक है। ये समझ रहे हो आप, सब्जेक्टिव नहीं होता है, ऑब्जेक्टिव होता है, इतना क्लियर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नंबर ऑफ क्वेश्चंस, तो यहाँ पे हंड्रेड है, यानी कि हंड्रेड आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो स्टार लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि ये ज़रूरी नहीं है कि सभी सब्जेक्ट के अंदर आपके हंड्रेड क्वेश्चन ही हो। मान लीजिए कि साइंस का कोई सब्जेक्ट है, ठीक है, और उसमें फिफ्टी क्वेश्चन आए, तो जो एक जो क्वेश्चन रहेगा आपका टू मार्क्स का हो जाएगा। तो ये जो है आपका पेपर कितने मार्क्स का हो जाएगा, टोटल हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा। यानी कि ये आप यहाँ पे कह सकते हो कि जो आपका पेपर होगा, लाइक जो पेपर आपका होगा, ठीक है, वो आपका हंड्रेड मार्क्स का ही होगा टोटल। अब उसमें क्वेश्चन फिफ्टी हो सकते हैं, सेवेंटी फाइव हो सकते हैं, या फिर पूरे हंड्रेड क्वेश्चन हो सकते हैं। तो जितने क्वेश्चन होंगे उसके हिसाब से उनकी मार्किंग हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं यहाँ पे जो आपके मार्क्स पर क्वेश्चंस की बात करी जा रही है, यानी कि एक जो क्वेश्चन होगा वो कितने नंबर का होगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पर भी स्टार लगाया हुआ है। यही चीज़ है जो मैंने अभी आपको यहाँ पर बताई कि जैसे मान लीजिए कि जो है यहाँ पे लाइक आपका एक क्वेश्चन हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो जो एक क्वेश्चन होगा वो एक मार्क्स का हो जाएगा। और अगर आपके फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो एक जो क्वेश्चन होगा वो दो मार्क्स का हो जाएगा, ठीक है, इस हिसाब से रहेगा। ओके, बट जो पेपर आपका आएगा वो हंड्रेड मार्क्स का आएगा, ये आप कंफर्म मान के चलिए। ओके, चलिए आगे हम बात करते हैं स्कोरिंग की। मैं फ़िलहाल इसको हटा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा अच्छे से दिख जाए।
यहाँ पे हम लोग बात करते हैं स्कोरिंग की, तो यहाँ पे अगर आप लोग देख रहे हो कि आपको कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, no negative marking for incorrect response, यानी कि अगर आप कोई क्वेश्चन गलत भी कर रहे हो तो उसका आपका जो मार्क्स है वो नहीं कटेगा, यानी कि नंबर नहीं कटेगा। तो अगर 100 क्वेश्चन आ रहे हैं तो मैं आपको बोलूँगा कि आप 100 में से 100 क्वेश्चन करें, ठीक है। आपको जितने सही आते हैं पहले वो करें और उसके बाद फिर जैसे लाइक आप बोलते हो कि तुक्का मारना, तो वो आप लास्ट में करना, ठीक है, बट क्वेश्चन पूरे करना क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अब आगे हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट पे कि यहाँ पे जो पेपर का मीडियम होता है वो क्या रहता है। तो देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है ओनली सॉरी इंग्लिश ओनली, ठीक है, यानी कि जो आपका पेपर होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा। बट लाइक आपका जो सब्जेक्ट है, जैसे कि मैं बात करूँ हिंदी वाले स्टूडेंट, ठीक है, जो एमए हिंदी के लिए जो अप्लाई करते हैं या फिर उर्दू के लिए जो अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो उनका जो पेपर है वो उसी लैंग्वेज में आता है, यानी कि हिंदी का पेपर हिंदी लैंग्वेज में आएगा, उर्दू का पेपर उर्दू लैंग्वेज में आएगा, ठीक है। एंड बाकी जो कोर्स है लाइक आपका geography, history, political science, PISR, ठीक है, इसके अलावा आपका आईआर है, तो इन सब का जो पेपर है वो आपका इंग्लिश में ही आता है, हिंदी मीडियम में नहीं आता है। इतना आपको क्लियर हुआ। तो गाइज़ यही सारा था इस वीडियो के अंदर जो मैंने आपको बताया, आ, यही इंपॉर्टेंट बातें थी जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। एंड अगर आपका कोई डाउट है, लाइक आप एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हो, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो एंड वहाँ से आप लोग जो है हमारा कोर्स भी परचेस कर सकते हो, तो आपको वहाँ पर कोर्स देखने को मिल जाएगा, आप लोग तैयारी कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे कॉन्टैक्ट नंबर भी दिए गए हैं, अगर आपको कोई हेल्प चाहिए और हम वो हेल्प कर सकते हैं तो हम ज़रूर करेंगे। आप हमें व्हाट्सअप के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हो। ओके, सो गाइज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू सो मच।